अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Brijkanya को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए और साथ में ही घंटी के निशान को दबाएँ।
दोस्तों, हमारी आदतों का संबंध हमारे भविष्य और हमें प्राप्त होने वाले सुख दुख से भी है। हमारी आदतें बता सकती है कि हमारी सोच कैसी है और हमारा स्वभाव कैसा है। इसलिए आदतों को व्यक्तित्व का दर्पण भी कहा जाता है। ग्रंथों में कुछ सामान्य आदतें भी ऐसी बताई गई हैं जो शुभ है और कुछ सामान्य आदतें अशुभ भी है। आज इस वीडियो में हम आपको बताएँगे कि हमें अपनी किस आदत को बदल लेना चाहिए और किस आदत को बनाए रखना चाहिए। बाथरूम को गंदा ही छोड़ देना। अगर कोई व्यक्ति नहाने के बाद बाथरूम में अपने कपड़े इधर-उधर फेंक देता है तो ये अच्छी बात नहीं है। साथ ही अगर कोई व्यक्ति बाथरूम को गंदा रखता है और नहाने के बाद उसकी सफ़ाई नहीं करता तो चंद्र के कारण अशुभ फल प्राप्त होते हैं। अतः नहाने के बाद बाथरूम को गंदा ना छोड़ें, बल्कि गंदगी को भी साफ कर देना चाहिए और फर्श पर फैले पानी को भी निकाल देना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार ऐसा करने पर शरीर का तेज बढ़ता है और शुभ फल प्राप्त होते हैं। पैर घसीट कर चलना। अगर कोई व्यक्ति पैर घसीट कर चलता है तो ये आदत अच्छी नहीं मानी गई है। इस आदत के कारण राहु से अशुभ फल मिलते हैं। झूठी थाली छोड़कर उठ जाना। खाना खाने के बाद झूठी थाली या बर्तन छोड़कर उठ जाना भी अच्छी आदत नहीं है। ऐसा काम करने वाले लोगों को स्थायी सफलता प्राप्त नहीं हो पाती। ये लोग मेहनत अधिक कर लें तब भी संतोषजनक फल प्राप्त नहीं कर पाते। अगर खाना खाने के बाद झूठे बर्तनों को सही स्थान पर रखा जाए तो शनि और चंद्र के दोष दूर होते हैं, साथ ही लक्ष्मी की प्रसन्नता मिलती है। घर लौटकर हाथ मुंह धोना। हम जब भी कहीं बाहर से घर आते हैं तो मुंह और पैरों को शीतल जल से धो लेना चाहिए। ऐसा करने पर हमारी थकान भी दूर होती है और चिड़चिड़ापन भी कम होता है, दिमाग को शांति मिलती है। घर के मंदिर को साफ रखना। अगर हम घर के मंदिर को एकदम साफ और व्यवस्थित रखते हैं तो ये शुभ आदत है। ऐसा करने पर सभी देवी देवताओं के साथ ही सभी नौ ग्रह शुभ फल प्रदान करते हैं। देवी लक्ष्मी कृपा बनाए रखती हैं। देर रात तक जागना। अगर कोई व्यक्ति देर रात तक अकारण ही जागता है तो चंद्र ग्रह अशुभ फल प्रदान करता है। ऐसे लोगों को मानसिक तनाव का सामना करना पड़ता है। देर रात तक जागने और सुबह देर से उठने पर स्वास्थ्य संबंधी कई परेशानियों का सामना करना पड़ता है। मेहमान को शीतल जल देना। अगर हमारे घर में कोई मेहमान आए तो उसके घर में प्रवेश करते ही शीतल पेय यानी कि शीतल जल अवश्य देना चाहिए।
इस आदत से राहु के दोष दूर होते हैं। काल सर्प दोष या राहु से संबंधित अन्य कोई दोष हो तो इस आदत से कई शुभ फल प्राप्त हो सकते हैं। जूते चप्पल इधर उधर फेंकना। अगर कोई व्यक्ति बाहर से घर आते ही जूते चप्पल इधर उधर फेंक देता है तो ये आदत शत्रु भय बढ़ाने वाली है। शास्त्रों के अनुसार घर में बेतरतीब रखे हुए जूते चप्पल शत्रुओं को बलवान बनाते हैं। साथ ही इस आदत के कारण मान सम्मान में भी कमी आती है। अगली आदत जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं वो है किचन को अव्यवस्थित रखना। अगर किसी घर में रसोई अव्यवस्थित रहती है और सही समय पर साफ सफाई नहीं होती है तो मंगल ग्रह के दोषों में वृद्धि होती है। अगर आपकी कुंडली में मंगल दोष है तो घर में सदैव रसोई को साफ और व्यवस्थित रखना चाहिए। हर रोज पेड़ पौधे को जल अर्पित करें। अगर आप बुध, सूर्य, शुक्र और चंद्रमा से दोषों को दूर करना चाहते हैं तो हर रोज पेड़ पौधों को पानी देना चाहिए। पेड़ पौधों की देखभाल करने वाले व्यक्ति को कई प्रकार के शुभ फल प्राप्त होते हैं। ये उपाय करने वाले लोगों को मानसिक तनाव से मुक्ति मिलती है। बिस्तर अव्यवस्थित रखना, ये भी एक गलत आदत है। अगर किसी घर में बिस्तर अव्यवस्थित रहते हैं और चादर गंदी रहती है तो ये अशुभ प्रभाव बढ़ाने वाली आदत है। जिन घरों में इस बात का ध्यान नहीं रखा जाता है, वहां रहने वाले लोगों की दिनचर्या भी अव्यवस्थित ही होती है। वो लोग कोई भी काम ठीक से नहीं कर पाते हैं। जोर जोर से बोलना। अगर किसी व्यक्ति की आदत जोर जोर से बोलने की है तो उसे शनि के कोप का सामना करना पड़ता है। शनि ऐसे लोग से नाराज हो जाते हैं जो जोर जोर से या चीख चीख कर बात करते हैं, व्यर्थ की बातें करते हैं। अगली आदत है नशा करना। शराब, सिगरेट या किसी अन्य मादक चीजों का नाश करने वाले लोग राहु के कारण परेशानियों का सामना करते हैं। इनके जीवन में मानसिक तनाव सदैव बना रहता है। काम में आसानी से सफलता नहीं मिलती है। पैरों की सफाई को नजरअंदाज करना। अक्सर लोग चेहरे की सफाई पर तो पूरा ध्यान देते हैं, लेकिन पैरों की सफाई को नजरअंदाज कर देते हैं। ये अच्छी बात नहीं है। पैरों की सफाई पर भी पूरा ध्यान दिया जाना चाहिए। नहाते समय पैरों को भी अच्छी तरह धोना चाहिए। वृद्ध जनों का अपमान करना। अगर कोई व्यक्ति किसी वृद्ध जनों का अपमान करता है, उसका मजाक बनाता है, तो इस आदत के कारण घर की बरकत खत्म होती है। अतः घर के सभी बड़ों का मान सम्मान बनाए रखना चाहिए। जिन घरों में वृद्ध जन खुश रहते हैं, वहां सभी देवी देवताओं की कृपा बनी रहती है। इधर उधर थूकने की आदत।
इधर उधर कहीं पर भी थूकने की आदत अशुभ असर देने वाली होती है। इस आदत से यश, मान सम्मान नष्ट होता है। ऐसे लोगों को अगर मान सम्मान मिल भी जाता है तो वो अधिक समय तक टिकता नहीं है। लक्ष्मी के कोप का सामना करना पड़ सकता है। अतः इधर उधर थूकने से बचना चाहिए। इस काम के लिए निर्धारित स्थान का ही उपयोग करना चाहिए। वास्तुशास्त्र में कुछ ऐसी बातें बताई गई हैं जिनका ध्यान रखें तो आपको नौकरी और व्यवसाय में उन्नति के साथ धन का लाभ भी मिल सकता है। इसके अलावा घर में रहने वाले लोगों का स्वास्थ्य भी अच्छा रहता है। अगर वास्तु की इन टिप्स का ध्यान रखा जाए तो आपके घर परिवार को हर तरह से लाभ मिलेगा। तो चलिए जानते हैं कि वो कौन-कौन सी टिप्स हैं जिनका आपको ख्याल रखना चाहिए। जिस अलमारी या तिजोरी में पैसा या कीमती सामान रखते हो, उसके पीछे या उससे सटाकर यानी कि उससे भिड़ाकर झाड़ू नहीं रखनी चाहिए। ऐसा करना धन की हानि करवाता है। किचन में दवाइयां रखने की आदत वास्तु के अनुसार बिल्कुल गलत मानी जाती है। ऐसा करने से लोगों की सेहत में उतार चढ़ाव बना रहता है। बाथरूम और टॉयलेट के दरवाजे को अनावश्यक खुला रखने पर घर दुकान में लगातार पैसों का नुकसान होता रहता है। घर की दीवारों और फर्श पर बच्चों को पेंसिल, चौक या कोयले से लकीरें नहीं बनाने दें। माना जाता है कि इससे खर्च और उधारी बढ़ती है। ऐसे में बच्चों को रोक दें। घर के दक्षिण दिशा में एक्वेरियम या पानी से संबंधित कोई मूर्ति या शोपीस नहीं लगाना चाहिए। इससे आमदनी कम होती है और खर्च बढ़ता है। घर दुकान की उत्तर पूर्व दिशा यानी कि उत्तर पूर्व दिशा का जो कोण है वो कभी भी गंदा नहीं रखना चाहिए। ऐसा होने से भगवान विष्णु और देवी लक्ष्मी नाराज हो जाते हैं और व्यक्ति को आर्थिक स्थिति में नुकसान उठाना पड़ता है। पूजा घर कभी भी बेडरूम में नहीं होना चाहिए। ऐसा होने से घर में कलह, आर्थिक परेशानी और दूसरी कई तरह की उलझनें आती है। लेकिन अगर स्पेस की कमी के चलते आपको बेडरूम में किसी कारण पूजा घर बनाना पड़ रहा है तो ऐसे में आप उसके लिए उपाय कर सकते हैं। अगर आपको भी इस परेशानी का सामना करना पड़ रहा है, यानी कि बेडरूम में अगर आपको पूजा घर बनाना पड़ रहा है, तो आप हमें कमेंट्स में बताइए, हम इसके लिए आपको उपाय बताएंगे। घर के कांटे वाले, दूध निकालने वाले यानी कि इस तरह के पौधे जिन्हें काटने या फाड़ने पर एक सफेद द्रव्य निकलता है, इस प्रकार के दूध निकालने वाले और विषैले पेड़ पौधे नहीं लगाने चाहिए। इससे धन और स्वास्थ्य की हानि होती है।
तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप हमें फेसबुक पर इसी नाम से सर्च करेंगे तो आपको हमारा पेज मिलेगा, उस पर भी हम रोज़ाना नई वीडियोस के साथ आते हैं, तो वहाँ हमें लाइक करें और फॉलो करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, अगर आप कोई प्रश्न पूछना चाहते हैं तो वो भी नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, हम जल्द से जल्द आपके सभी प्रश्नों का उत्तर देंगे। लेकिन अगर कभी देरी हो जाती है तो आप धैर्य रखें, देर सबेर ही सही हम आपके सभी प्रश्नों का उत्तर देंगे। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ रहे। जय माता दी।